कि इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा राष्टे पती जी के अभी भाषन पर हम जर्चा कर रहे हैं कल धर्बंदर पदान जी यहां बोल रहे थे और बार बार हमारी तरफ कटाक्षा करके हमें ये बोल रहे थे कि सत सुनो सत सुनने से मोक्षप राप्त होता है हम तो 6 साल से सच सुन रहे हैं अगया जुट को भी सच मांद रहे हैं लेकिन आज जो चल रहा हमारे देश में जो माहूल है मैं देखता हूँ जो सच बोलता है जो सच लिखता है उसे गद्दार देश-द्रोही भूल दिया जाता है कि इस बारे में चर्चा हम लोगों ने की दिवीजे साम ने बहुत उस बारे में कहा है सर्चो सरकार से सवाल पूछेगा उस पर देज़ द्रोही का मुकदमा अश्ठोक दिया जाता है कितने नाम मैं आपको बता सकता हूँ हमारे सदन में संजे सिंग हमारे सदस है संजे सिंग उसके उपर देज़ द्रोह का मुकदमा है राधिप सरदेशाई जाने माने पत्रकार जिसको हमने सरकार ने पदमस्री दिया है पदमपुरसकार सनमानित किया है उसको हमने देज़ द्रोही बना दिया है सच्छी थरूर जो उनाइट्रेट डेशन में हमारे देश के प्रतिनी दी थे MP है कैमिरेट में थे उसको भी देश द्रोही का उसको उपर मुकदमा ठोक दिया है जो सिंगु बाड़ा पर रिपोर्टिंग करने वाले मंजीत सिंग, धर्मेंदर सिंग और विए ऐसे बहुत से पत्रकार है या लेखे खेल्स को हमने इस कानून के तहट देश द्रोही के कानून के खिलब मुकदमा ठोक दिया है मुझे लगता है कि हमारे कानून के किताब में से सब IPC धाराए खतम कर दी और सब देश द्रोही के धारा एक ओई रग दी है डोमिस्टिक वाइलेंस हो तो भी देश द्रोह का मुकदमा ठोक देगा पंतरदान मोदी हमारे लिए आधरनिय है देश के प्रदान मंत्री जेका हम सन्मान करते करते रहेंगे उन्हें प्रचंड़ा भहुमत मिला है देश चलाने के लिए हमें मानते है लेकिन भहुमत जो होता है वो अहंकार से नहीं चलाया जाता भहुमत बड़ा चंचल होता है हमारे मराठी के एक संत है तुकाराम संत तुकाराम उसने कहा है, निंदक आचे घर आसावे शेजारी, उसका मतलब है, जो आपका निंदक है, जो आपको ओपर खिटि साइच करता है, आपको आईना दिखाता है, वो आपको आसपास रहिना चाहिए, उसका घर आपके बगल में रहे। लेकिन आज ऐसा है कि जो निंदा करें जो टिका करें आप उसको बदनाम कर देते हो जैसे किसान अंदोलन जिस तरह से इस किसान अंदोलन को भी बदनाम करने की कोशिश या साजी चल रही है मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नहीं है किसानों के लिए ठीक नहीं है हम सब के लिए ठीक नहीं है 26 जाने वारी लाल के लिए पर किरंगे का अपमान हुआ उससे हमारे प्रधान मंतरी बहुत दुखी हो गया पुरा देश दुखी हो गया लेकिन लाल के ले पर किरंगे का अपमान करने वाला जो कोई जिफ सिद्धू है वो कौन है किसका आद्मी है उस बारे में तो आप नहीं बता दे वो किसका आद्मी है उसको किस ने ताप कर दी है ये सिद्धू अब तक पकड़ा नहीं गया लेकिन 200 से जादा किसान इस प्रकरड में तिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश-द्रोह का मुकदमा चल रहा है सो से ज्ञादा अंधोलग जो युआ है वो लापता है वो कहा है पोलिस ने उसका क्या क्या उसका एंकाउंटर किया है क्या क्या मार दिया वो पता नहीं है तो ये जो है ये देश-द्रोई है अपने हक के लिए लड़ते है लेकिन देश प्रेमी को है हमारे देश में? अर्णब गोसवामी जिसके वज़ा से एक निरपराज ग्रक्ति महाराष्ट्रा में उजिसना अत्मात्या की कंगना रनावत ये देश प्रेमी है राष्ट्रिय अनेशनल सिक्रेटी ये ओफिसल सिक्रेट संदरबाद उस संदरब में उसने जो सामने लाया है पुरा ओफिसल सिक्रेट तोट दिया हमारा बालकोट स्ट्राइक के बारे में पहले से जानकारे सबको बता दी हाँ वो आपके शरण में है उसको आपका प्रोटेक्षन है यह राष्ट्य सुरक्षा का मामला है आप उसके उपर बात नहीं करते और यही आदमी यह अरनब गोसामी जो हमारे मंत्री बैटे है वहाँ प्रकाज जावडे कर जी हम उसका अधर करते है हमारे महाराष्ट्य से क्या लिखा उसके बारे में प्रकाज जी के बारे में जो उसने पुरा जो आप समभाशन जो डायलोग आया है न तो एक कैबिनेट को भी ठीक नहीं है हमारे सरकार को ठीक नहीं एक मंत्री के बारे में एक ट्वे अंकर जिस भाषा का इस्तिमाल करते हैं हारे हम छुड़ हम राजनीटी में हमारे बारे में आप तुझ भी बोलो हम सेन लेगे लेकिन एक कैबिनेट में एक हमारे मंत्री है उस बारे में जो बात करती है और आपको शरम आनी चाहिए सबको आप उसको शरंडे रखिये तो ये जो चल रहा है ये नहीं चलेगा सर है जब जब एक जूट हुआ है तब तब उसने असंभव से लगने वाले लक्षों को प्राप्त किया है एक जूटा की बात की है अगर ये बात सच है तो गत तिन महिनों से दिल्ली के सिमा पर किसान अंदोलन की एक जूटा तोड़ने में सरकार की लगी है हजारों की साथ गाजीपूर सिंगू बार्डर पर अपने हक के लिए लड़ रहे है और आप इस एक जूटा में आपको देश दुरोह दिखता है प्रीज चेर्मन सर चेर्मन सर ये पंजाब हर्याना और पच्चिम यूपी का किसान पुरे देश के किसानों की लड़ाई लड़ रहा है वो जब मुग्लों से लड़ा तो आम उसे युद्धा कहिए थे जब अंग्रों से लड़ा तो आम उसे देश बक्त कहिए थे ते करोना वाइरस में लंगर बाट रहाता तो देश प्रेमी था लिकिन आज वो अपने हक के लिए लड़ता है तो ओ खलिस्तानी हो गया जो देश ज़े हो गया यह कौन सान्या है आप उसको रोकने के लिए बॉर्डर पर खिले टोकते हो आप बड़े-बड़े बैरिकेट्स करते हो यह बैरिकेट्स यह किले का जाल अगर आप लड़ा के बॉर्डर पर करते तो चिन की राइट संजेजी प्रीज अंदर नहीं आती मैं आप दोलने हमारी ताकत है यह जिसकी ताकत है